Friends welcome to my channel mathematics studies. आज हम B A B S C fifth semester के बुक ग्रुप्स एंड रिंग का चैप्टर नंबर वन के एक्सरसाइज वन पॉइंट टू का लेक्चर सेकंड देखेंगे। देखो, हमने कुछ थ्योरम्स कर ली थी और मैंने उसका थोड़ा बेसिक बताया था ऑपरेशंस वगैरह के बारे में। देखो, फोर्थ थ्योरम हमारी क्या कहती है कि अगर हमारा इफ़ जी डॉट, मतलब ये इस डॉट का मतलब हमारा क्या वही ऑपरेशन ही है, मतलब स्टार, हमें कोई ग्रुप दे रखा है, then for all A B belong to G, मतलब ए और बी दो एलिमेंट दे रखे हैं उस ग्रुप के, द इक्वेशन ए, देखो इसका मतलब क्या हमारा कि इन दोनों के बीच में ऑपरेशन लग रहा इक्वल टू बी, मतलब अभी मैं इसको डॉट ही रीड करूँगी, okay. A dot X equal to B and Y dot A equal to B have unique solution for X and Y in G. देखो क्या बोल रखा है सीधा सा थ्योरम के अंदर कि ये हमें कोई ग्रुप दे रखा है, दो एलिमेंट हैं ए और बी जो कि जी के अंदर ही हैं, ठीक है। तो जो ये इक्वेशन है ना A dot X equal to B और Y dot A equal to B, उनका जो इन इक्वेशंस को जब हम सॉल्व करेंगे ना तो जिनका सोल्यूशन आएगा वो क्या होगा, यूनिक होगा। मतलब सीधा सा क्या है कि जो ये इक्वेशन है ना उसका हमें सोल्यूशन निकालना है। जब सोल्यूशन निकालना है उसका मतलब हमारा क्या होता है कि हमें एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है, राइट। उसके बाद एक्स और वाई की वैल्यू आने के बाद फिर इन्होंने बोला है कि सोल्यूशन तो है लेकिन वो यूनिक भी है, देन उसकी हम क्या प्रूव कर देंगे, यूनिकनेस, मतलब हमें एक्स वाई की वैल्यू निकालनी है और उसकी यूनिकनेस को प्रूव करना है। चलो थ्योरम को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें जो दे रखा वही लिखते हैं कि आ, हमारा जो जी डॉट है बी अ ग्रुप, ओके। तो ये हमें क्या दे रखा है, ग्रुप दे रखा है। उसके बाद हमें बोल रखा है जो हमारा ए बी एलिमेंट है वो किसके अंदर बिलोंग करता है, जी के अंदर बिलोंग करता है। और हमें क्या दे रखा है कि ए डॉट एक्स करेंगे तो हमारा बी आएगा एंड वाई डॉट ए करेंगे तो हमारा बी आएगा, ओके। इस तरीके से हमें बोल रखा है। तो अभी हमें क्या निकालना है, एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी, क्योंकि सोल्यूशन का मतलब क्या है कि यहाँ पे हम एक्स और वाई की वैल्यू निकाल दें, ठीक है। अब देखो एक्स और वाई की वैल्यू हम कैसे निकालेंगे। अब देखो मैं मुझे ऐसे दे रखा है A dot X equal to B. सीधी सी बात है कि मैं यहाँ x की वैल्यू कैसे निकालूंगी जब यहाँ पे कुछ ए इनवर्स टाइप का हो जाएगा और ये इकट्ठे होकर आइडेंटिटी हो जाए और आइडेंटिटी की मल्टीप्लाई तो कुछ किसी के साथ कर लो x ही आ जाए। तो अगर हम दोनों साइड ए इनवर्स लगा दें, मतलब ऑपरेशन ऑपरेट कर दें, तो हमारी x की वैल्यू आ जाएगी, राइट। लेकिन उसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा कि जो हमारा ए एलिमेंट है वो किसके अंदर बिलोंग कर रहा है, जी के अंदर बिलोंग कर रहा है, ठीक है। और ऑल्सो हमें क्या बोल रखा है कि जी एक ग्रुप है, ए एलिमेंट जी के अंदर का है और जी एक ग्रुप है, तो अगर वो ग्रुप है तो जो इनवर्स है वो भी क्या करेगा, एग्जिस्ट करेगा। देन ए इनवर्स भी हमारा क्या करेगा, एग्जिस्ट करेगा, और जो ए इनवर्स होगा वो किसके अंदर ही बिलोंग करेगा, जी के अंदर ही बिलोंग करेगा, राइट। क्या था, एक एलिमेंट है, इन्होंने खुद बोल रखा है ए जो कि जी के अंदर ही है, तो क्योंकि एक जी हमारा ग्रुप है तो जो ए का इन्वर्स है वो भी एग्जिस्ट करेगा, तो ए इनवर्स भी किसके अंदर बिलोंग हो जाएगा, जी के अंदर बिलोंग हो जाएगा, ठीक है। अब इन्होंने क्वेश्चन में क्या बोल रखा है कि A dot x equal to B है, हमें क्या निकालना है इसका सोल्यूशन, मतलब एक्स की वैल्यू। अब देखो ए इनवर्स हमारा ग्रुप के अंदर है तो हम क्या करवा देंगे, दोनों साइड ऑपरेट करवा देंगे ए इनवर्स, ठीक है। तो आप लिख देना प्री मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई का मतलब यहाँ पे क्या है हमारा ऑपरेशन, कि मतलब हम ए इनवर्स का आगे की तरफ मतलब प्री मल्टीप्लाई करवा रहे हैं। तो लिख देना A inverse A into x equal to A inverse B, हमने दोनों साइड ए इनवर्स कर लिया, ठीक है। तो ये हमारा ए इनवर्स ए हमारा क्या हो गया, identity, A inverse B. Identity की मल्टीप्लाई हम किसी के भी साथ करें तो हमारा क्या आता है, वही एलिमेंट आता है ए इनवर्स बी। तो हमारा ये होगी एक्स की वैल्यू, ओके। तो ये हमारा क्या गया, एक्स आ गया। क्या लिया हमने सबसे पहले, जो हमें गिवन था वो, देन हमने दोनों साइड ए इनवर्स ऑपरेट करवा दिया, ये हमारा आइडेंटिटी हो गया, A inverse A equal to identity, ये तो हमें पता ही है क्योंकि ये ग्रुप है तो आइडेंटिटी के इक्वल होगा। देन ए इनवर्स बी हो गया, यहाँ पे आइडेंटिटी आ गया, ए इनवर्स बी, एक्स की वैल्यू आपकी क्या आ गई, ए इनवर्स बी आ गई। सिमिलर तरीके से हम यहाँ पे वाई की वैल्यू निकालेंगे। तो देखो जैसे y into A equal to मतलब y dot A equal to B, also हमारा ए अगर जी के अंदर है तो ए इनवर्स एग्जिस्ट करेगा जो कि जी के अंदर होगा। अब यहाँ भी हमें क्या करना है, वाई की वैल्यू निकालनी है। अब की बार हमें क्या करना पड़ेगा, पोस्ट मल्टीप्लाई करनी मतलब पड़ेगी, मतलब पीछे की तरफ ऑपरेशन लगाना पड़ेगा क्योंकि पीछे की तरफ है ये हमारा इनवर्स, तो y A A inverse B A inverse, ठीक है। तो ये हमारा क्या होगा, आइडेंटिटी, और ये हमारा बी ए इनवर्स। आइडेंटिटी किसी के साथ मल्टीप्लाई करो वही आएगा, तो y equal to B A inverse. तो हमारी y की वैल्यू आ गई, x की वैल्यू आ गई, मतलब हमारा जो सोल्यूशन है ना वो तो आ गया। बट देखो इन्होंने बोला है कि जो हमारी आएगा ना हैव यूनिक सॉल्यूशन, सॉल्यूशन तो हमें निकाल दिया एक्स और वाई की वैल्यू, अब हमें क्या भी प्रूव करनी पड़ेगी इसकी यूनिकनेस। तो देखो इसकी यूनिकनेस प्रूव करेंगे हम, लिख दिया करो यूनिकनेस, ठीक है, इसकी यूनिकनेस प्रूव करेंगे। तो यूनिकनेस हम किस तरीके से प्रूव करते हैं, ऑलवेज जित आगे भी थ्योरम करोगे या फिर पीछे भी आपने की है, तो हम क्या करते हैं यूनिकनेस प्रूव करने के लिए कि कोई भी दो वैल्यूज़ को लेके चलते हैं और एंड में हमारी वो दोनों वैल्यूज़ अगर इक्वल आ जाएं तो हम बोल देते हैं कि इसका यूनिक ही सोल्यूशन है, मतलब सिर्फ और सिर्फ एक ही वैल्यू आएगी हमारी, जो हमने दो अलग अलग भी ली वैल्यू है ना ली थी वो भी हमारी क्या हो जाती हैं बाद में सेम हो जाती हैं। देखो फिर हम मान लेते हैं पहले इसके लिए करेंगे, इस वाली टर्म के लिए, ठीक है। हमने मान लिया कि हमारे पास दो पॉसिबल वैल्यू हैं, लेट इफ़ पॉसिबल, मान लिया अगर पॉसिबल है तो हमारे पास एक्स वन और एक्स टू दो सोल्यूशन है इस इक्वेशन के A dot x equal to B के, ठीक है। तो हम इसकी जगह एक्स वन रख सकते हैं और एक्स टू रख सकते हैं, तो A dot x one equal to B and A dot x two equal to B. अब देखो ये दोनों टर्म्स हमारी बी के इक्वल है तो ये आपस में भी इक्वल हो जाएंगे, तो हमारा क्या हो जाएगा A dot x one equal to A dot x two, right. अभी हमें तो क्या चाहिए यहाँ पे एक्स वन एक्स टू चाहिए अकेले, तो हम क्या करेंगे pre multiply by A inverse कर देंगे दोनों साइड, ए इनवर्स ऑपरेट करवा देंगे प्री साइड मतलब आगे की तरफ, तो A inverse A x one equal to A inverse A x two, ये आइडेंटिटी हो गया, identity x one identity x two, x identity किसी के साथ मल्टीप्लाई करो तो वही आता, मतलब x one equal to x two आ गया। देखो हमने दो लिए थे कि पॉसिबल कर लिया कि ये दो हमने ले लिए इसके सोल्यूशन है, बट एंड में आते आते क्या आ गए, ये दोनों ही जो हमने लिए थे वो इक्वल आ गए, मतलब जो हमारी यूनिकनेस है वो क्या हो गई प्रूव। आप लिख देना similarly we can prove that y has also a unique solution, मतलब जो वाई की, uh, ये हमारा आएगा ना सिमिलर ऐसे ही ले लेना कि वाई वन वाई टू हमारे दो सोल्यूशन है, देन ये हमारे इक्वल हो जाएंगे ऑल्सो इसके अंदर पुट करते ही। देखो जैसे इसके अंदर लोगे आप वाई वन और वाई टू दो सोल्यूशन, तो y one A equal to B and y two A equal to B, then इन दोनों को इक्वेट कर देना, वही इसमें पोस्ट मल्टीप्लाई कर देना तो y one equal to y two आ जाएगा, तो इसकी भी यूनिकनेस हो जाएगी प्रूव। या फिर आप डायरेक्ट लिख सकते हो कि सिमिलरली जो हमारा वाई है वो भी क्या हो गया, यूनिक हो गया। तो ये थी आपकी थ्योरम नंबर फोर्थ, बिल्कुल ईजी थ्योरम थी, कुछ नहीं था इसमें, एक्स और वाई की वैल्यू निकाल के उसको यूनिक उसको प्रूव करना था कि उसका सोल्यूशन यूनिक होगा, तो हमने प्रूव कर दिया। अब हम करते हैं इसके एग्जाम्पल्स। देखो जो ये एग्जाम्पल है ना वो इम्पोर्टेंट है क्योंकि इस एग्जाम्पल का यूज़ मैं आगे क्वेश्चंस में भी करूँगी। अब देखो क्या बोल रखा है, if every element of a group is its own inverse, मतलब एक ग्रुप दे रखे हैं उसके हर एक एलिमेंट का जो इनवर्स है ना वो इसी के इक्वल है, तो शो करना है कि जो ग्रुप है ना वो एबिलियन होगा, ठीक है। ग्रुप तो उन्होंने बोल रखा है कि है ग्रुप, एबिलियन का मतलब क्या है कि उसकी कम्यूटेटिव की प्रॉपर्टी भी सेटिस्फाई हो जाए। हमें बोल रखा है कि वो ग्रुप है, उसके हर एक एलिमेंट का इनवर्स उसी के इक्वल है, हमें प्रूव करना है कि जो वो ग्रुप है ना वो एबिलियन होगा, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या कि हमें बोल रखा है कि हमें कोई ग्रुप है तो हमने मान लिया G star be any group, हमारे पास कोई भी जी स्टार कोई भी ग्रुप है, ओके। अ, और हमने एक एलिमेंट ले लिए कोई भी एक्स वाई जो कि जी के अंदर बिलोंग कर रहे हैं। अब हमें प्रूव क्या करना है, now we shall prove that x dot y equal to y dot x, मतलब ये कम्यूटेटिव की प्रॉपर्टी हमें शो करनी है ना, अगर ये कम्यूटेटिव हो गया तो ये एबिलियन ग्रुप हो जाएगा, राइट। हमने कोई ग्रुप लिया, दो एलिमेंट हमारे जी के अंदर हैं, अगर हम उन दोनों के, अ, जो भी ऑपरेशन लगाएं उनके ऊपर, अगर वो हमारा इस तरीके से आ जाए, इक्वल आ जाए, तो हमारा वो क्या हो जाएगा, एबिलियन प्रूफ हो जाएगा। ऑल्सो हमें गिवन क्या है चीज़ कि हर एक एलिमेंट है ना जो ग्रुप का, उसका इन्वर्स उसके इक्वल ही है। मतलब अगर मेरा मान लो एक्स जी के अंदर बिलोंग कर रहा है तो जो मेरा एक्स इन्वर्स है ना वो एक्स के इक्वल है।
मेरा जैसे वाई जी के अंदर बिलोंग कर रहा है तो जो मेरा वाई इनवर्स है वो किसके इक्वल है, वाई के इक्वल है। ये हमें क्या बोल रखा है, गिवन दे रखा है, राइट। अब हमें प्रूव क्या करना है कि ये इसके इक्वल हो जाए हमारा, ठीक। अब हम कुछ इस तरीके का लेके चलेंगे और इस तरीके का उसको प्रूव कर देंगे। तो हम क्या ले रहे हैं कि अगर मेरा एक्स और वाई जी के अंदर बिलोंग कर रहा है और जी एक ग्रुप है, तो बाय क्लोजर प्रॉपर्टी उन दोनों का जो हमारा ऑपरेशन लगाएंगे वो भी जी के अंदर जाएगा, बाय क्लोजर प्रॉपर्टी, ठीक है। तो ये भी इसके अंदर जाएगा। अब देखो मेरा, अगर मेरा एक्स वाई हमारा जी के अंदर जा रहा है इस तरीके से, अब देखो ये हमारा क्या है ग्रुप, और ये हमारे इसके अंदर चला गया। अभी एक चीज़ हमें गिवन है कि ग्रुप के हर एक एलिमेंट का इन्वर्स उसी के इक्वल है। ये हमारा ग्रुप का एलिमेंट हो गया। अब तो इसका इन्वर्स करेंगे तो वो इसके इक्वल आएगा, मतलब एक्स वाई का इन्वर्स करेंगे तो वो इसके इक्वल है। ये हमें क्या है गिवन है, ये चीज़ हमें गिवन दे रखी है कि every element of a group is its own inverse. तो हमारा ये हो गया इस तरीके से, राइट। अब हमने ऑलरेडी थ्योरम में पढ़ रखा है कि अगर इसका इन्वर्स ओपन करते हैं ना वो पीछे से खुलता है, मतलब y inverse x inverse equal to x y. अभी वाई इनवर्स हमारा किसके इक्वल है, वाई के इक्वल है, एक्स इनवर्स मेरा किसके इक्वल है, एक्स के, एक्स इक्वल टू वाई। तो हमारा y dot x equal to x dot y आ गया। एंड यही तो हमें क्या करना था, प्रूव करना था, ठीक है। अब हमारा डायरेक्ट हम यूज़ कर लेंगे जहाँ भी हमारा मतलब इस तरीके से बोल रखा हो कि हमारा ये है इनवर्स उसके इक्वल है, तो हम बोल देंगे कि हाँ भाई वो एबिलियन होगा। आगे हम क्वेश्चंस पे डायरेक्ट यूज़ कर लेंगे, ठीक है। जो ये क्वेश्चन था आपका इंपॉर्टेंट था, पेपर में आ सकता है। अब हम करते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल। देखो क्या है next example, if a square equal to a. यहाँ पे हमारा ए स्क्वायर का मतलब क्या है कि ए उसके ऊपर ऑपरेशन लगाया ए, अगर ऑपरेशन हमारा प्लस का है तो यहाँ प्लस आएगा, मल्टीप्लाई का तो मल्टीप्लाई आएगी, जो भी ऑपरेशन होगा हमारा वो आएगा, राइट। ये मैंने आपको बेसिक में भी बता दिया था। और यहाँ पे हमें इस तरीके से दे रखा है कि ए की टू पावर वो है आइडेंटिटी है फॉर ऑल ए जो कि जी के अंदर बिलोंग कर रहा है, और जो हमारा ए डॉट एक ग्रुप दे रखा है, तो हमें प्रूव करना है कि जो जी है वो एक एबिलियन ग्रुप हो जाएगा, राइट। हमें मतलब ये दे रखा है, ये बोल रखा है कि जो ए एलिमेंट है वो जी के अंदर का है, कोई भी एक एलिमेंट है ए, मतलब इसके अंदर हमारे और भी एलिमेंट्स हो सकते हैं, अभी इन्होंने पर्टिकुलर ए की बात कर रखी है, ठीक है। तो हमें प्रूव करना है कि ये जो हमारा होगा ना ग्रुप बनेगा वो एबिलियन होगा, ठीक। तो a square equal to a E दे रखा है इन्होंने, right, a square equal to E. अब देखो ए स्क्वायर किस तरीके से बना होगा, मतलब ए और उसके बीच में जो ऑपरेशन हमें गिवन है वो लगाया होगा और फिर ए, मतलब अगर हमारा ए स्क्वायर अगर एडिटिव हमें दे रखा है, एडिशन में दे रखा है तो हम ए प्लस ए करते हैं, ठीक है। अगर हमारा सब्ट्रैक्शन में दे रखा तो ए माइनस ए, अगर हमारा मल्टीप्लाई में दे रखा तो ए मल्टीप्लाई ए, राइट। तो मतलब यहाँ पे हमारा क्या ऑपरेशन, तो हम इसको इस तरीके से लिखते हैं a dot a equal to identity, right. तो हमारा ये हो गया।
अब क्योंकि हमारा एक ग्रुप है, अगर वो एक ग्रुप है और मेरा ए जी के अंदर जा रहा है तो जो मेरा इनवर्स है वो भी एग्जिस्ट करेगा, वो भी जी के अंदर जाएगा, क्योंकि एक ग्रुप है तो एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स तो हमारी होगी ही, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, दोनों साइड ए इनवर्स ऑपरेट करवा देंगे, ठीक है। तो दोनों साइड अगर हमने ए इनवर्स ऑपरेट करवा दिया इस तरीके से, आइडेंटिटी इनको इकट्ठा कर दो, यहाँ भी ए इनवर्स आएगा ना इस तरीके से, तो ए इनवर्स ए हमारा क्या हो जाएगा, आइडेंटिटी, ए इनवर्स के आइडेंटिटी के साथ मल्टीप्लाई करो ए इनवर्स आएगा, इसके आइडेंटिटी के साथ करेंगे तो ए आएगा, ए इनवर्स। देखो क्या किया है कि हमें ये गिवन था, इसको हमने इस तरीके से ओपन कर लिया। अब इसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप तो कुछ बन ही नहीं रहा ना। अभी हम इस एक तरीके से जैसे ऊपर वाले एग्जाम्पल में हमने किया ना कि उसका अगर हमारे किसी एलिमेंट का इनवर्स उसी के इक्वल हो जाए तो वो हमारा क्या हो जाता है, एबिलियन हो जाता है, राइट। तो अब हम कुछ उसी तरीके का प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसी वजह से हमने नेक्स्ट स्टेप क्या किया कि उसका इनवर्स ले लिया, दोनों साइड इनवर्स ले लिया, तो यहाँ इनवर्स आ गया, यहाँ भी इनवर्स आ गया। ए इनवर्स ए हमारा क्या हो जाता है, identity into A equal to A inverse के आइडेंटिटी के साथ किसी की भी मल्टीप्लाई करो हमारा वही आ जाता है, ठीक है। तो हमारा ए इनवर्स आ गया। तो यहाँ पे मेरा मल्टीप्लाई का मतलब ऑपरेशन होता है, ये ध्यान रखना आप, okay. Then identity operation A हमारा क्या हो जाता है, वापस ए ही हो जाता है। देन ए हमारा किसके इक्वल आ गया, ए इनवर्स के इक्वल आ गया, राइट। तो ए मेरा ए इनवर्स के इक्वल आ गया, मतलब जो हमारा हर एक एलिमेंट है ना जी का, उसका इनवर्स उसी के इक्वल है। जैसे कि मेरा ए इनवर्स ए के इक्वल है, अगर मेरा कोई एलिमेंट होगा बी तो उसका बी इनवर्स बी के इक्वल होगा, फॉर ऑल ए बी जो कि किसके अंदर बिलोंग करे, जी के अंदर बिलोंग कर रहे हैं, राइट। अब इन्होंने क्या बोला है, जो ये बोल रखा था ये मैंने यूज़ कर लिया, जी हमारा एक ग्रुप था उस वजह से हमारा इनवर्स एग्जिस्ट हुआ वगैरह वगैरह, तो हमारा ये प्रूव हो गया। अभी हमें क्या करना है, ये प्रूव करना है कि जो जी है ना वो एबिलियन होगा, मतलब ए की बी के साथ ऑपरेशन लगाऊं और बी का ए के साथ ऑपरेशन लगाऊं वो सेम आएगा, ठीक। तो मतलब मुझे एक तरीके से क्या प्रूव करना है कि ए बी बी, ये इस तरीके से प्रूव करना है। तो हम क्या करते हैं, ए को लेके चलते हैं, इस तरीके का हमें चाहिए। अब देखो क्योंकि मेरा ए और बी दोनों ही जी के अंदर बिलोंग कर रहे हैं, तो बाय और जी मेरा एक ग्रुप है, तो बाय क्लोजर प्रॉपर्टी मेरा ए भी किसके अंदर बिलोंग करेगा, जी के अंदर बिलोंग करेगा। अभी मेरा आया है कि ए इनवर्स ए के इक्वल है, बी इनवर्स बी के इक्वल है, सारे के सारे जो जी के एलिमेंट है ना उनका इनवर्स उसी के इक्वल है। अभी ये भी जी का एलिमेंट है तो इसका इनवर्स इसी के इक्वल होगा, तो इसका इनवर्स इसके इक्वल होगा इस तरीके से। जब हम इसका इनवर्स ओपन करते हैं तो वो किस तरीके से होता है, B inverse A inverse equal to A B, B inverse किसके इक्वल है, बी के इक्वल है, ए इनवर्स किसके इक्वल है, ए के इक्वल है, तो B equal to A B आ गया और हमारी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी हो गई सेटिस्फाई। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी सेटिस्फाई होगी तो जो मेरा ग्रुप है वो क्या हो गया, एबिलियन ग्रुप। बिल्कुल यहाँ से तो बिल्कुल ही हमारा सेम डिटो फर्स्ट एग्जाम्पल हो गया था। यहाँ तक बस थोड़ा था कि एक बात आपको आ, समझनी है कि अगर मुझे एबिलियन प्रूव करना है तो मैं इसी तरीके से प्रूव करने की कोशिश करूँगी कि उसका जो इन्वर्स है ना वो उसी के इक्वल आ जाए, राइट। और इन्वर्स की बात है तो हमने दोनों साइड इन्वर्स भी ले लिया, कुछ ध्यान रखने की भी ज़रूरत नहीं है, तो हमने दोनों साइड इन्वर्स लिया, इन्वर्स लेते ही हमारी ये इसके इक्वल आ गया। देन ये तो हमारा वही था फर्स्ट एग्जाम्पल की तरह, ओके। तो ये हो गया आपका सेकेंड क्वेश्चन। देखो नेक्स्ट एग्जाम्पल में क्या है कि prove that the group is abelian if A B square equal to A square B square for all A B G. देखो ग्रुप तो हमें बोल रखा है, दोनों ही केस में हमारा ग्रुप तो है। क्या बोल रखा है कि हमारा इफ़ एंड ओनली इफ़ का केस है कि हाँ, अगर हमारा जो ग्रुप है वो एबिलियन होगा तो ये होगा, और अगर ये होगा तो जो मेरा ग्रुप है वो एबिलियन होगा। मतलब मुझे ग्रुप तो बोल रखा है, हमें प्रूव करना है कि पहले हम लेके चलेंगे कि हमारा जो ग्रुप है ना वो एबिलियन है, और हम ये प्रूव कर देंगे। देन हम लेंगे कि हमारी जो ये वैल्यू वो इक्वल दे रखी है और जो ग्रुप है वो एबिलियन होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे सोल्यूशन के अंदर कि हमारा जी कोई एबिलियन ग्रुप हम लेके चलेंगे, let G be any abelian group, ठीक है। जी अगर मेरा एबिलियन ग्रुप है तो मुझे प्रूव क्या करना है इसके अंदर कि ए बी का square equal to A square B square, ये क्या करना मुझे प्रूव करना है, ठीक है। जिसके अंदर मेरे जो ए और बी है वो किसके अंदर बिलोंग कर रहे हैं, जी के अंदर। ये गिवन है ना कि हमें ये तो दे रखा, अभी मैं ये प्रूव करूँगी। अब मुझे ये प्रूव करना है तो मैं क्या करूँ, इसको लेके चल पड़ूँ और जाते जाते अगर मेरा ये आ जाए तो वो प्रूव हो जाता है, राइट। तो मैंने क्या किया, लेफ्ट हैंड साइड को उठा लिया, यहाँ से ए बी स्क्वायर इस तरीके से उठा लिया, ठीक। अब इसको मैं किस तरीके से लिख सकती हूँ, जैसे मैंने आपको बताया था ना शुरू में ही, इस लेक्चर के शुरू में बताया था, अगर मेरे मान लो ए स्क्वायर था तो उसको मैं लिखती ए डॉट ए, ठीक, मतलब बीच में कोई ऑपरेशन है वो इस तरीके से इसको लिख सकती हूँ मैं, राइट। तो ए बी का स्क्वायर, तो इसको मैं इस तरीके से लिख सकती हूँ ए बी ए बी। यहाँ पे अगर मेरा इन्होंने बोल दिया डॉट का मतलब कुछ भी हो सकता है, ओके, तो हमारा ये हो गया। हम यहाँ पे हर जगह डॉट नहीं लगा रहे, लेकिन हमारा ये खुद ही अंडरस्टैंडिंग है कि यहाँ पे डॉट है इस तरीके से यहाँ पे, ओके। तो हमारा ये हो गया। अब देखो क्योंकि हमारा क्या है, ये एक ग्रुप है, एबिलियन ग्रुप है जी। अगर ये एबिलियन ग्रुप है तो ये हमारी सारी प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करेगा, तो ये एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को भी सेटिस्फाई करेगा। तो हम ब्रैकेट को आगे पीछे लगा सकते हैं, मतलब हमने इस तरीके से लिख दिया, ठीक, लिख देना बाय एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। एसोसिएटिव में हम आगे पीछे कर सकते हैं, सारी बातें मैंने आपको पहले बता रखी हैं, ठीक। अब ये बी आ गया। अब मुझे एक बात का और पता है कि क्योंकि एक एबिलियन ग्रुप है तो ये कॉम्यूटेटिव की प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करेगा, और कॉम्यूटेटिव के अंदर B equal to A B होता है, तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, इसकी जगह ए बी लिख सकते हैं, तो ये आ गया।
अब फिर से क्योंकि एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करेगा तो हम ब्रैकेट को आगे पीछे लिख सकते हैं, तो लिख देना बाय एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। ये क्या होगा मेरा ए स्क्वायर, ये क्या होगा मेरा बी स्क्वायर। देखो ए बी का स्क्वायर मेरा किसके इक्वल आ गया, ए स्क्वायर बी स्क्वायर के इक्वल आ गया, और यही मुझे क्या करना है, प्रूव करना था। तो जब मेरा जी एक एबिलियन ग्रुप होगा ना तो ये इसके इक्वल हो जाएगा, ठीक है। अब हम इसका लेंगे कन्वर्स पार्ट, ठीक। तो कन्वर्स में देखो क्या लिखेंगे हम, कन्वर्स के अंदर हम ये तो लेके चलेंगे और उसको एबिलियन ग्रुप प्रूव करेंगे। ग्रुप तो वो है, उसको हम एबिलियन ग्रुप प्रूव करेंगे। तो लेट कर लिया हमें कि ये तो हमारे क्या है, इक्वल हैं, राइट, फॉर ऑल ए बी जो कि ग्रुप जी के अंदर बिलोंग कर रहे हैं, ठीक है। अगर ये हमारे इस तरीके से, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, अभी मैंने आपको बताया, इसको तो ऐसे लिख सकते हैं हम, और ए स्क्वायर बी स्क्वायर को हम किस तरीके से लिख सकते हैं, ए स्क्वायर को ए ए और बी स्क्वायर को बी बी। जैसे इसको मैंने ये लिख दिया, इसको मैंने ये लिख दिया और इसको ये लिख दिया, राइट। तो हमने ये लिख दिया। अभी देखो ये एबिलियन ग्रुप नहीं है, लेकिन ग्रुप तो है, और ग्रुप है तो चार प्रॉपर्टी को तो सेटिस्फाई करेगा ही, तो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को भी सेटिस्फाई करेगा। तो हम क्या ब्रैकेट को चेंज कर सकते हैं, ए बी ए लिख सकते हैं इसकी जगह बी, और इस तरीके से हम इनको कंबाइन कर रहे हैं, बस इस तरीके से आ गया। ओके, अब हमें तो क्या प्रूव करना है कि आ, किसी तरीके से हमारे ये दोनों एलिमेंट्स हट जाएं और बी ए ए बी के इक्वल आ जाए, राइट। हमें ये प्रूव करना है। और ये कब हटेंगे हमारे, और ये हमें प्रूव, सबसे पहले तो हमें ये प्रूव ही क्यों करना है, क्योंकि ये हमें कम्यूटेटिव प्रूव करना है, और कम्यूटेटिव प्रूव होते ही हमारा जो ग्रुप है वो एबिलियन हो जाएगा, राइट। तो हमें किसी तरीके से ये ए हटाना और बी हटाना है यहाँ से, और हमारा बी ए ए बी के इक्वल प्रूव कर देना है। हमारे ये कब प्रूव होते हैं ऐसे, जब हम यहाँ पे ए इनवर्स ले लें, अ, मतलब प्री मल्टीप्लाई तो हम ए इनवर्स के साथ कर दें, और यहाँ पे भी हमारे ये ख़त्म हो जाएगा, और पोस्ट मल्टीप्लाई बी इनवर्स के साथ कर दें तो हमारे ये भी ख़त्म हो जाएगा, राइट। तो कर दो दोनों साइड ए इनवर्स के साथ, आ, हमने क्या करी है इसकी प्री मल्टीप्लाई यहाँ पे, और पोस्ट मल्टीप्लाई कर दी दोनों साइड बी इनवर्स के साथ। ये क्या होगा आइडेंटिटी, ये भी आइडेंटिटी, ये भी आइडेंटिटी और ये भी आइडेंटिटी। तो identity B A identity, identity A B identity, identity की किसी के भी साथ मल्टीप्लाई करो हमारा वही आ जाता। तो यहाँ क्या आ गया बी ए, यहाँ क्या आ गया A B, B A equal to A B हो गया। ये हम लेके चले थे, ग्रुप तो हमें बोल ही रखा है, हमारा कम्यूटेटिव भी हो गया। तो जो हमारा ग्रुप है वो क्या हो गया, is an abelian group, right. तो हमारा जो ग्रुप है वो क्या हो गया, एबिलियन। मतलब अगर हमें इस तरीके से बोल रखा कि एबिलियन है तो ए बी का square A square B square होगा, और अगर ए ए बी का square A square B square है तो वो एक एबिलियन ग्रुप होगा। ओके, अब जो नेक्स्ट एग्जांपल्स हैं वो हम करेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। आ, वो इंपॉर्टेंट एग्जांपल है ये वाले आपके जो आज थे, इसमें से जो पहले दो हमने किए वो कंपलसरी के लिए इंपॉर्टेंट थे, और ये भी हमारा सही है, पेपर में आने लायक क्वेश्चन है। ओके, तो आगे जो एग्जाम्पल्स है वो हम करेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Thank you guys for watching my video. Please do like, share and subscribe to my channel. Thank you so much.